अस्सलाम वालेकुम Cooking with seema khan में आज हम बहुत ही मज़ेदार से keema karahi बनाएंगे। dhaba style में ये बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होती है। इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। recipe स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, जो नए व्यूवर्स आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। recipe बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने एक कढ़ाई में आधा कप मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप जो कुकिंग ऑयल खाते हैं उसमें भी बना सकते हैं। अब इसमें हमने आधा किलो बकरे का keema डाल दिया है, उसे अच्छी तरीके से धो के छान लिया है। अब हम कीमे को उस वक्त तक भूनेंगे जब तक कीमे का कलर चेंज ना हो जाए। अब कीमे का कलर चेंज हो चुका है तो इसमें हमने दो टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के हमें उस वक्त तक भुनाई करना है जब तक कीमे का पानी अच्छी तरीके से खुश्क ना हो जाए। जितना अच्छा हमारे कीमे की भुनाई होगी, हमारी कढ़ाई खाने में उतनी ही मज़े की बनेगी। अब कीमे का पानी खुश्क हो चुका है तो हमने पाव किलो टमाटर का छिलका उतार दिया था, इसे मोटे मोटे टुकड़ों में काट दी, काट के डाल दिया है। कीमे को हमने टमाटर के साथ मिक्स कर लिया है। अब इसमें हमने पांच हरी मिर्च डाल दी है, तेज़ वाली मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिएगा, जिस तरीके से आप खाना पसंद करते हैं। अब सबको हमने मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम एक कप पानी डाल के धीमी आंच पे इसे आठ, सात से आठ मिनट के लिए पकने रख देंगे। धीमी आंच पे हमें सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। अब सात से आठ मिनट हो चुके हैं, हमने ढक्कन खोल लिया है। अब चम्मच की मदद से हम टमाटर को प्रेस करते जाएंगे ताकि टमाटर हमारे एकदम सॉफ्ट हो जाए, उसकी प्यूरी बन जाए। अब इसमें हमने आधा टीस्पून नमक डाल देना है। नमक से हमारे टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे। हमने अभी आधा टीस्पून नमक का इस्तेमाल किया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से करिएगा। अब अच्छी तरीके से टमाटर हमारे गल चुके हैं और कीमे में अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। गैस की आंच को हमने तेज़ कर दिया है।
टमाटर का पानी भी अच्छी तरीके से खुश्क हो चुका है। अब इसमें हमने एक टेबल स्पून साबुत धनिया को हल्का सा रोस्ट करके मोटा मोटा कूट लिया है, इसे डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून हमने क्रश की हुई लाल मिर्च डाल दी है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिएगा। सबको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है और इसमें एक टीस्पून भर के हमने भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डाल दिया है। अब इसमें हमने 100 ग्राम दही को अच्छी तरीके से फेंट लिया है, इसे डाल देंगे। दही को मिक्स करके दही का पानी खुश्क होने तक हम इसे अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करेंगे कि दही का पानी खुश्क हो जाए। अब दही का पानी खुश्क हो चुका है तो इसमें हमने दो टेबल स्पून भर के कढ़ाई मसाला डाला है। हमने शान के कढ़ाई मसाले का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास शान का कढ़ाई मसाला नहीं है तो आप घर का गरम मसाला पाउडर डाल दें हाफ़ टी स्पून। लेकिन शान के कढ़ाई मसाले से इस कीमे का फ्लेवर बिल्कुल ढाबे जैसा आता है। आप इसे ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें हमने एक चौथाई चम्मच फ्रेश काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। काली मिर्च के पाउडर का इस्तेमाल आप बाद में ही करिएगा, नहीं तो हमारे कीमे का कलर ख़राब हो जाएगा। आखिर में डालने से कीमे का कलर ख़राब नहीं होता। अब सबको मिक्स करके इसमें हमने तीन हरी मिर्च को मोटे मोटे टुकड़े में काट के डाल दिया है। ये तेज़ वाली मिर्च नहीं है, लेकिन इससे कढ़ाई में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब अदरक के लच्छे डाल दिए हमने, एक इंच के अदरक के टुकड़ा लेके उसे स्लाइस में काट के इसे डाल दिया और इसे पाँच मिनट के लिए इसे हम दम पे रख देंगे। पाँच मिनट के बाद मज़ेदार सी हमारी कढ़ाई बन के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म चपाती के साथ खाएँ या मुगलाई पराठे के साथ खाएँ, ये बहुत ही मज़े के बन के तैयार होते हैं। मुगलाई पराठे की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप उसके साथ इसे बनाएं। इसके साथ खाने में इसका मज़ा बहुत ज़बरदस्त आता है। मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन दबा दें और जो नए आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक और शेयर किया करें। इसे अदरक के लच्छे और हरी मिर्च और हरे धनिए के साथ गार्निश कीजिए और घर वालों को सर्व कीजिए। बहुत ही मज़े के बन के तैयार होते हैं। और प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक किया करें और मुझे कमेंट में लिखा करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।